हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे स्वाद और सेहत से भरपूर रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये इम्यूनिटी बूस्टर भी लड्डू है और साथ ही आपको गर्मियों में भी शक्तिवर्धक बनाए रखेगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप एक कढ़ाई को गर्म कर लें और लगभग एक कटोरी आप इसे मखाने डाल दें। मखाने को आप थोड़ा देर ड्राई रोस्ट कर लें ताकि मिक्सी में जब ग्राइंड करें तो अच्छे से ये कूट जाए, अच्छे से दरदरा मिक्सी में ग्राइंड हो जाए। साथ ही मैं उसको निकालने के बाद एक कटोरी बादाम डाल रही हूँ और लगभग एक कटोरी काजू भी डाल दी हूँ। दोनों को आप इकट्ठा ही रोस्ट कर लें। लगभग पाँच से सात मिनट ही इसे रोस्ट करें, इसे ज़्यादा ना करें ताकि इसका कलर चेंज ना हो। और मैं थोड़े से मगज़ भी रोस्ट कर रही हूँ। साथ ही इसमें एक कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर भी मिला रही हूँ। इसे भी आप चार से पाँच मिनट रोस्ट कर लें। बहुत ज़्यादा इसे रोस्ट ना करें ताकि इसका कलर चेंज ना हो। बिल्कुल हमें इसका कच्चापन बस दूर करना है। अब मिक्सी में मखाने को डाल के आप हल्का सा ग्राइंड कर लें। उसके बाद बादाम और काजू भी इसमें डाल के, इसे भी डाल के फिर दरदरा कूट लें। ये देखिए हमने यहाँ पे कूट लिया है सभी को और इसे एक थाली में निकाल रही हूँ। और जो मगज़ था और जो डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर था उसे भी इसमें मिक्स करके रख दी हूँ। अब ये मखान थोड़े से खोया को मैं पहले कढ़ाई में भून रही हूँ। अब हल्का इसे भून लें। लगभग 200 ग्राम खोया है। देखिए इसने ऑयल छोड़ दिया है। अब यहाँ पे जो मिक्सी में ग्राइंड किया था हमने ड्राई फ्रूट्स, उसे मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। अभी गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जब मिक्स हो जाए तो यहाँ पे बंद कर दें। और देखिए एक कप मैं इसमें चीनी को मिक्सी में ग्राइंड करके फिर इसका शुगर का पाउडर बना के फिर मैं इसे डाल रही हूँ। और इस स्टेज पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ। जो कढ़ाई की गर्माहट है उससे ही आपका अच्छे से ये पाउडर शुगर इसमें मिक्स हो जाएगा। साथ ही इसमें मैं हाफ चम्मच इलायची पाउडर और थोड़े से मैं पिस्ता इसमें डाली हूँ। और थोड़ा जब ठंडा हो जाए तो आप इसे हाथों से ऐसे बाइंड कर लें।
अगर आपको ऐसा फील होगा कि नहीं बाइंड हो रहा है तो आप इसमें दो से तीन चम्मच इसमें आप ऑयल भी मिला सकते हैं। ऑयल की जगह आप घी डाल लें, चाहे दो चम्मच इसमें दूध भी डाल सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा अच्छे से बाइंड हो रहा है, क्योंकि उस समय जब मैंने चीनी डाला था तो ये गर्म था सारा कुछ, इसलिए अच्छे से ये बाइंड हो रहा है। अगर आपका बाइंड ना हो तो आप यहाँ पे दो चम्मच दूध मिला सकते हैं या घी भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। ये देखिए, इसे अच्छे से दबा दबा के आप ऐसे बाइंड कर लें। देखिए कितने अच्छे से ये बाइंड हो रहा है। और अगर आप इसका बर्फ़ी बनाना चाहें तो एक ऐसे केक टिन ले लें या कोई भी चकोर ऐसे बर्तन ले लें और उसमें मैं यहाँ पे अल्मोनियम फॉयल से इसे चारों तरफ़ से ऐसे कवर कर रही हूँ, ताकि इसमें जब मैं इसको सेट करूँ बर, बर्फ़ी को तो अच्छे से आराम से निकल जाए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी भी चारों तरफ़ लगा दे रही हूँ। और उसके बाद जो ये हमारे पास है ड्राई फ्रूट्स का मिश्रण, इसे इसमें अच्छे से डाल दें और फिर इसे अच्छे से दबा दें। चारों कॉर्नर में अच्छे से इसे सेट करें दबा के, ताकि कॉर्नर में भी अच्छे से ये इवनली स्प्रेड हो जाए। आप चाहे तो इससे दबा लें या तो आप चाहें तो कोई भी ऐसे कटोरी लेके और इसे ज़ोर ज़ोर से ऐसे दबा लें ताकि बिल्कुल ये दब जाए अच्छे से। इसे अच्छे से दबाने के बाद आप दो से तीन घंटा इसको फ्रिज में ऐसे जमने के लिए रख दें, फ्रिज में रखें। ये देखिए दो से तीन घंटा इसे फ्रिज में रखने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितने अच्छे से ये सेट हो चुका है। और आप इसे स्क्वायर शेप में फिर काट लें आराम से। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। और देखिए इस तरह से आप या तो लड्डू ले खा लें या तो आप बर्फ़ी बना के खाएँ। आप एक लड्डू रोज़ाना खाएँ, ये आपको बहुत ही एनर्जी देगा।